Water in an electric kettle connected to a 220 volt supply takes 5 minute to reach its boiling point. कह रहा है कि इलेक्ट्रिक कैटल है, ये हमारे पास एक इलेक्ट्रिक कैटल है। कह रहा है इस इलेक्ट्रिक कैटल को जब वायर से कनेक्ट करने कर लिया गया इसमें रखे हुए वाटर को बॉयल करने के लिए, तो जिससे कनेक्ट किया गया है वो बोल्ट कितने वोल्ट की सप्लाई दे रहा है, 220 वोल्ट की सप्लाई दे रहा है वाटर को गर्म करने के लिए, इसके बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचाने के लिए। और जब ये वाटर बॉयल हो रहा है तो बॉयल होने के लिए पाँच मिनट लेता है, T is equal to five minute लेता है। और फाइव मिनट में ये वाटर क्या करता है, बॉयल करके इसके बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचा देता है। इसका मतलब टी की जो वैल्यू है वो फाइव इंटू थ्री हंड्रेड कर लेंगे, सॉरी थ्री हंड्रेड करें सिक्सटी कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, ये थ्री हंड्रेड आ जाएगा, इतना सेकंड में पहुंचा दे रहा है। अच्छा, एक बात और भी हम कर लें कि हम इसको मिनट में ही रहने देते हैं। सपोज कर लेते हैं कि इस इलेक्ट्रिक कैटल का जो रेजिस्टेंस है वो आर है। तो अब आप इस वाटर, जब ये वाटर इसके अंदर बॉयल हो रहा है तो कुछ वर्क डन हो रहा है, वो वर्क डन या एनर्जी अगर हम कैलकुलेट करें तो वी स्क्वायर और कितना होता है टी बाई आर, कितना होता है V square T by R. ये इलेक्ट्रिक हीटर में जो एनर्जी लग रही है वाटर को बॉइलिंग पॉइंट तक गर्म करके पहुंचाने में वो है V square T by R. तो W is equal to हम वी की वैल्यू रखें तो 220 का होल स्क्वायर और इंटू टाइम कितना लग रहा है, फाइव मिनट लग रहा है, और आर इलेक्ट्रिक कैटल का हीटर है, ठीक है। कह रहा है कि आगे कि how long will it take, कह रहा है यही इलेक्ट्रिक कैटल है, यही इलेक्ट्रिक कैटल है, यही सेम इलेक्ट्रिक कैटल है, लेकिन कह रहा है अब की बार हमने इसको जो सप्लाई दे रखा है तो रेजिस्टेंस अगर यही इलेक्ट्रिक कैटल है तो रेजिस्टेंस भी यही होगा, वाटर भी उतना ही होगा, और वहीं तक उसको बॉयल करना है जितना जिस पर वाटर बॉयल होता है उतने ठीक टेम्परेचर तक बॉयल करना है तो वर्क डन भी सेम होगा। कह रहा है लेकिन अब की बार हमने वोल्टेज की सप्लाई 220 ना करके हमने 200 वोल्ट कर दिया है, 200 वोल्ट कर दिया है, तो सेम वर्क के लिए 200 वोल्ट कर दिया है, तो फिर से फार्मूला लगाएंगे वही V square T by R, और अब की बार वी की वैल्यू 200 करना है हमको होल स्क्वायर। कह रहा है अब अब कितना टाइम लगेगा जब हमने इलेक्ट्रिक कैटल को 200 वोल्ट से कनेक्ट कर रखा है, अब पूछ रहा है आपसे कि कितना टाइम लगेगा, ठीक है। तो अब टाइम टी हो गया और ये आर हो गया और W is equal to, देखो यहाँ से ये इक्वेशन नंबर टू हो गया, ये इक्वेशन नंबर टू हो गया, ये इक्वेशन नंबर वन हो गया। वर्क डन दोनों के लिए सेम है तो दोनों वैल्यू इक्वल कर दो आप, 220 का whole square into five by R, और ये कितना हो जाएगा 200 whole square into T by R.
दोनों का रजिस्टेंस सेम था, रजिस्टेंस हमें कैंसिल करना होगा और फिर जो बच रहा है उसको सॉल्व लिख लो। तो two twenty into two twenty इनका होल स्क्वायर था तो दो बार लिखेंगे इंटू फाइव, और टू हंड्रेड का होल स्क्वायर है तो दो बार लिखो टू हंड्रेड और इंटू स्मॉल टी। तो अब आपको जो दिख रहा है कैंसिल होने के लिए कैंसिल करो, दो जीरो ये कैंसिल हो गया, ये जीरो कैंसिल हो गया, और फिर अब क्या बच रहा है twenty two into twenty two into five और बाई ये टू हंड्रेड और into two into small T. अब आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर टू से इसको काटोगे तो एलेवन हो जाएगा और ये हंड्रेड हो जाएगा और ये भी एलेवन हो जाएगा। Eleven into eleven into five by hundred और into small T, small T equal to one two one into five by hundred और small T is equal to five two ज़ा टेन और टू ज़ा टेन हो गया और फाइव वन ज़ा फाइव और वन सिक्स हो जाएगा बाई हंड्रेड और टी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा six point zero five second minute आ जाएगा। हमने सेकेंड में तो बदला नहीं था तो ये पूरा आंसर मिनट में आ जाएगा। कह रहा है कि जब दो सौ बीस, टू हंड्रेड ट्वेंटी वोल्ट की सप्लाई दे रखी थी तो उस इलेक्ट्रिक कैटल में रखे हुए वाटर को बॉयल करने के लिए 300 सेकेंड या 5 मिनट लग रहा था। अब उसी सेम वाटर को उसी आर रेजिस्टेंस की कैटल में फिर से रखा गया, लेकिन वोल्टेज सप्लाई 200 वोल्ट कर दिया गया। अब उस वाटर को उसके बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचने में कितना लगेगा, 6.05 मिनट लगेगा। ठीक है बेटे।